जलगाओ के महरून का इलाका हो यावाड नमबर 18 का समाजकारण और राजकारण तेजी से उबरते हुए युवाने था साहिल पटेल ने अपने प्रेरना दाई ने था जितेंद्र आवाड के नक्षे कदम पर चलते वे खर्शनिवार को जनता दरबार भराने की गोशना की है अब यहां से खर्शनिवार साहिल पटेल रहिवासियों की समस्याओ को सुनेंगे और सिर्फ सुनेंगी ही नहीं उनके समस्याओ का हल्वी निकालेंगे और जहां तक संभव हो अपने खर्च से समस्याओं का समाधान निकालेंगे इसी मुहिम के तहित आज परतम शनिवार को गणिशपूरी अक्सनगर के निवासियों ने साहिल दर्बार में अपने शिकायतों का पिटारा खोल दिया इसी इलाके के रहने वाले अड़ोकेड इमरान हुसेन शेक और उनके दोस्तों ने बताया कि कई जगों उपर गटर चुकप हो गई है गटर के उपर के स्लैब और सद दर्जे के निर्मान के चलते ढहे गए है कई दिनों तक सापसपाई नहीं होती लोगों ने साहिल पटल से अनरोद किया है कि जल्द से जल्द तुटे हुए स्लैब की मरमत करवा दे अब ये दिखना दिल्चस्प होगा कि ये मरमत का काम पुरा होता भी है या अन्य राजकार्नियों की तरह साहिल भी वादा तोड़ेंगे या निभाएंगे ये तो आने वाला वकत ही बिताएगा क्योंकि किस्में वादे प्यार वफा सब वादे है वादो का क्या बाते है बातो का क्या इसके बाद नमबर आता है शिकायत नमबर दो गनिशपुरी लाके में मौजूद एक पुराना कुआ कुडे कच्रे का सामराज्य बन गया है कई बरसों से उसकी सापसफाई नहीं की गई जिसका खामयाजा बद्बू, मच्छर, किडे मकोडों की पैदावर के रूप में आसपास के लोगों को उठाना पड़ रहा है गंदगी इतनी बढ़ गई है कि इस कुई में रहने वाला बिचारा कच्छुआ भी अब परिशान रहने लगा है थोड़ा उदास रहने लगा है आजकल कोरोना के साथ ही डेंग्यू भी सर उठाने लगा है लोगों का स्वास्त खत्रे में हैं तवेत की शिकायते बढ़ने लगी है इस समस्या की शिकायत भी साहिल दरवार में की गई है अब देखते हैं साहिल दरवार का पहला शनेवार कितना कारगर सिद्ध होता है अगर लोगों की शिकायते साहिल सचमुच दूर करते हैं तो यकिनन लोग वही जाएंगे उसी युवा निता को फालो करेंगे जो उनके वक्त पे काम आता है आज मौसिन इंडिया 365 जलगाओ तो यहां चाहिए अमित्याना कदी साहितला ते काम करत नहीं आम चाहिए दोन समस्थ्या मोटी मोटी होती एक कि एका गल्ली मदे जसा आपना था वीडियो काली कि वीडियो पाईली असल कि ते ज़ए धापा टुटलेला है अनि एक काम चाहिए ओपन स्पेस मदे असलेला एक अपली वीर ती ते गांड जालेलिया है आता जर पाईली समस्थ्या पाईली अपन तर तिख थे ज़ए डापा टुटलेला है तो लोकांचे जिवावार उत्तो है कि कुठे साइकल चालोनारा मुलगा कि वा रातरी एनरे कुंती गाड़ी कोनी वेसकर मानुस्तिकडे पढला ता असारे बाहर काडलेलेले बाहर निगालेले ते चा तुन गेपढला तो तो तेला काय मार लागनारते तेला समाइक नंतर दूसरी समझ से अपली जली वीर होता अपन स्पेस मादे असलेली वीर ये नंहगर पालीके के चा अथा ता है अमी त्यानना सांगीत लेला है कोनाला यह द्यायच ना checkpoint चालोनार म काड़े श्थेवा अनि त्या वीर मादे असलेली गान मी आता तुमाला वीडियो प्रवाद मार्फत आमी दाखोना राहोत कि तेचेत गहान पावी कि इतकी गहान है कि कोंते ही आजार इकशण पासरू शकता पन नगरपाली के चा कोंते ही इकड़े दखल आमचा कड़े नई है 4-5-5 माहीने दाले ये जानन सांगोन आता करतो नंतर करतो पैसे नाही आये नगार पाली के कडे मग दूसरा एर्या मदे काम होत नहीं का मला हे सांगा तुम अंजर होत अस्तिल ता आमचा कडे आमि काय तुम्चा सुबत वेवार केलेला है कि वह तुम आला काय आमि तकलिब दिलीले प्रोग्राम चालू केलेला है। प्रोग्राम चालू केलेला है। प्रोग्राम चालू केलेला है। सपय कामगार कि वा तुम्चे टेकेदार जे त्ये काई किरता है। तुम्ही सांगा वास है। नि लोकानगा पूत्तर जयाओ, काम करुंद जयाओ है। ये करना रहruktur है, तु ता करना रह銀य को पोर्च ज़ा chord को है। आता याई वेडी तेपान आमचे काम करून देता है, मग पूर्चे काम कशे कराईचे, ते आमी आमचे वाटसल पूरे ठरूओ, धन्यवाद। मैं साहिल हाजी मुशीर पटेल, राष्टवादी कॉंगर्स पाइटी महानगर जिल्ला संगटक परमुक। हमने हर शानिवार को जनता दर्बार लगाया है, जनता दर्बार में हमने लोगों के समस्या सॉल करने के लिए जनता दर्बार लगाया था, लेकिन COVID-19 को देखते हुए कि लॉकड़ाउन है, इसका पालन करते हुए हमने कही पर टेंट लगाना मुनासिब नहीं समझा, तो हमन कुछ इसकी प्रॉलम है, क्या कुवे की प्रॉलम है, ऐसी बहुत से समस्या है, तो जैसे भी जो जो समस्या है, नाले की, गटर की, हम हर शनिवार को सॉल करने वाले है, क्योंकि मेरे साब जो जितन दर्बार साब है, इनका भी जनता दर्बार शुरू है, तो उनको देखते जाषु आप देखी है उसका खर्च कश्ट किया ओंज करती हैं हम यह करजेमных रुड़े में करना तो पड़ेगा कुछ और गीर जाए कुछ हो जाए क्योंकि वो आज वाइट की समस्थ्या जो बहुत बड़ी समस्थ्या आए वे यह इनका काम है करना और इनकी दिवटी है मेरे से आज में ने किया तो बड़ी बात है लेकिन इनों ने किया तो बड़ी बात नहीं है कि फोटो शेशन से काम नहीं होते साफ ग्राउंड लेवल पर काम करना पड़ते और मैं इंसे यह उम्मिद रखता हूँ कि साब आप जब भी काम करते हैं, तो एक काम कर दीजिए लोग की जितनी भी समस्या है, मुझे पॉलिटीशन का कोई यह नहीं है, मैं स्रीब इसलिए करता हूँ कि कुछ दूसरे लोग काम नहीं करते हैं, आज भी अगर यह लोग काम कर देगे, तो मेरे ऐसा बदनसी पॉलिटीशन में नहीं आएगा, आप इस बात को समझ लिजिए,